हेलो बच्चों, आज हम क्लास टेंथ का मैथ का फर्स्ट चैप्टर रियल नंबर्स पढ़ेंगे। सबसे पहले हम रियल नंबर का डेफिनेशन पढ़ेंगे। A number whose square is either positive or zero is called a real number. इसका मीन्स ये है कि हम किसी भी नंबर का अगर स्क्वायर करती हैं तो वैल्यू हमेशा पॉजिटिव या फिर जीरो हो तो वो नंबर क्या कहलाती है, रियल नंबर्स कहलाती है। इसके एग्जाम्पल से हम समझेंगे। एग्जाम्पल ये है टू का स्क्वायर। टू का स्क्वायर मतलब टू का जो हम मल्टीप्लाई करेंगे वो टू टाइम्स करेंगे, two into two equal to four, तो मतलब ये जो वैल्यू आई है वो पॉजिटिव है, तो क्या हो गई, ये रियल नंबर्स हो गए। अब हम इसी का एग्जाम्पल एक फ्रैक्शन से समझेंगे। जैसे हम वन बाई टू का स्क्वायर करते हैं तो वैल्यू क्या आएगी, वन बाई फोर आएगी। कैसे आया, क्योंकि हमें पता है वन बाई टू का स्क्वायर है तो हम क्या करेंगे, वन बाई टू का टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, एग्जाम्पल देख लेते हैं, one by two into one by two तो इक्वल टू क्या आ जाएगा, वन बाई फोर, टू टू ज़ा फोर और वन वन ज़ा वन हो गया। तो ऐसे ही यहाँ पे हमने किया है, देखिए वन बाई फोर है, वैल्यू क्या हो गई, पॉजिटिव हो गई। हम ऐसे ही फ्रैक्शन का पढ़ेंगे, लेकिन हम फ्रैक्शन को जो है निगेटिव में लेंगे, तो हम उसका स्क्वायर करेंगे और चेक करेंगे वैल्यू पॉजिटिव आती है या फिर निगेटिव। देखिए माइनस वन बाई थ्री का स्क्वायर हो गया तो इक्वल टू हो गया वन बाई नाइन। नाइन कैसे हुआ, one by three into one by three, क्योंकि टू टाइम्स हमने मल्टीप्लाई किया है। अब क्या होगा, यहाँ पे पॉजिटिव कैसे आया, क्योंकि हमें पता है माइनस का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो वैल्यू हमेशा पॉजिटिव में आती है। क्यों, क्योंकि हम माइनस इंटू माइनस, माइनस का भी टू टाइम्स मल्टीप्लाई किए, माइनस इंटू माइनस तो वैल्यू क्या हो गई, माइनस इंटू माइनस हमेशा पॉजिटिव आती है, तो वैल्यू पॉजिटिव आ गई। ओके, अब देखिए सारे हमने जितने एग्जाम्पल्स बताए हैं सब में वैल्यू पॉजिटिव आई है, लेकिन इसमें दो कंडीशन बनती है, एक तो वैल्यू पॉजिटिव आए और दूसरी जीरो आए। पॉजिटिव वाला हमने एग्जाम्पल देख लिया, अब हम जीरो वाला एग्जाम्पल देखेंगे। एग्जाम्पल ये है कि जीरो, जीरो का स्क्वायर करेंगे तो वैल्यू हमेशा जीरो आएगी, तो जीरो हमेशा पॉजिटिव ही होती है, निगेटिव मतलब इसका कोई वो नहीं है कि जीरो पॉजिटिव रहेगी या फिर निगेटिव ही रहेगी, जीरो हमेशा जीरो ही रहेगा। हाँ, तो देखिए जीरो का स्क्वायर इक्वल टू जीरो आ गया। अब हम इसको नंबर लाइन पे पढ़ेंगे। नंबर लाइन पे हम कैसे पहचानेंगे कि ये जो नंबर्स है रियल नंबर्स है। एग्जैक्ट इसका ये है कि नंबर लाइन्स पे देखिए इनफाइनाइट्स नंबर होते हैं, सबको पता है। तो हम यहाँ पे दिखाया है minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, ऐसे करके हमने आपको केवल दिखाने के लिए सब बताए हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमें ये ट्रिक पॉइंट्स ये पढ़ना है कि नंबर सिस्टम हम कैसे, सॉरी रियल नंबर्स हम कैसे पहचानेंगे कि रियल नंबर्स होते हैं। तो हमेशा minus infinite to plus infinite. Minus infinite का मतलब ये है कि जितने भी नंबर है अगर उसके सामने माइनस लगा है तो वो नंबर हमेशा क्या हो जाएगा, रियल नंबर हो जाएगा। ओके, और टू मतलब माइनस इनफाइनाइट माइनस नंबर से लेकर के उसके साथ प्लस नंबर तक, समझ रहे हैं आप ना, माइनस नंबर से लेकर के उसके साथ प्लस नंबर तक, उसके बीच में जितने भी माइनस प्लस नंबर रहेंगे सब और साथ में जीरो, सब जो होता है क्या होता है, रियल नंबर्स होता है। इसका ट्रिक पॉइंट यही है कि minus infinite to plus infinite all real numbers होते हैं। ओके, अब हम पढ़ेंगे। आप ये सोच रहे होंगे कि हमने आपको ये एग्जांपल नहीं बताया कि अगर ये सब नंबर जो है पॉजिटिव आ रहे हैं, जीरो आ रहे हैं तो रियल नंबर्स हैं। तो एक एग्जाम्पल तो ये भी बन सकता है ना, under root three. Under root three का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो वैल्यू क्या आएगी, क्योंकि ये भी तो एक पॉजिटिव ही नंबर है। हमने पढ़ा है कि अगर स्क्वायर करने पे वैल्यू पॉजिटिव आई तो वो वैल्यू जो होती है रियल नंबर्स होती है। तो अब देखिए अंडर रूट थ्री है तो हम इसको क्या ले सकते हैं, थ्री का। हमें पता है रूट की जो वैल्यू होती है, अंडर रूट की जो वैल्यू होती है, इसको हम हाफ भी लिख सकते हैं, जिसे हम वन बाई टू बोलते हैं। ओके, अब रूट थ्री था तो रूट थ्री में हमने थ्री लिखा, थ्री का पावर वन बाई टू किया। वन बाई टू क्यों हुआ? क्योंकि हमें पता है रूट की वैल्यू वन बाई टू होती है, वन बाई टू हो गया। वन बाई टू का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर पहले से दिया है तो होल स्क्वायर कर दिया हमने। अब देखिए क्या होता है, अब यहाँ पता है one by two into two, यहाँ पे इंटू का निशान हमेशा लगेगा। ओके, अब one by two into two किए तो हमें पता है टू से टू कैंसिल हो जाता है, तो क्या होता है थ्री की पावर क्या बचा, वन बचा, तो थ्री की पावर वन क्या आ जाएगा वैल्यू वन, थ्री हो जाएगा, सॉरी, तो वैल्यू थ्री हो गई। ये क्या है, पॉजिटिव वैल्यू है, तो ये क्या हो गई, रियल नंबर्स हो गई। ओके, हाँ देखिए बच्चों, तब ये वाला क्लियर हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब इसी से ही एक कंडीशन और बनेगा। इधर देखिए हम इमेजनरी नंबर जिसे बोलते हैं, इमेजनरी नंबर क्या होता है, जस्ट उसका उल्टा होता है रियल नंबर्स का। A number whose square is negative then such number is known as imaginary numbers. इसका नंबर, इसका मीन्स ये है कि जो जितने भी नंबर हैं अगर हम उसका स्क्वायर करते हैं तो वैल्यू अगर निगेटिव आती है, हाँ जितने भी नंबर हैं अगर हम उसका स्क्वायर करते हैं तो वैल्यू अगर निगेटिव आती है तो क्या होता है, इमेजनरी नंबर होता है। ओके, अब जैसे हमने अब तक जो आपको रियल नंबर्स में एग्जाम्पल पढ़ाए थे, मैंने रूट थ्री पढ़ाया था, वो ऑलरेडी पॉजिटिव था। अब मैं जो इमेजनरी नंबर में पढ़ाऊंगी वो है अंडर रूट माइनस थ्री का स्क्वायर। ओके, अब देखिए यहाँ पे रूट थ्री था और ये पॉजिटिव था, अब मैंने यहाँ पे निगेटिव लिख दिया। अब इसका स्क्वायर हम कैसे करेंगे, देखिए अब इसका भी वैसे ही सेम होगा, लेकिन यहाँ पे माइनस ऐसे ही लगा रहेगा और यहाँ पे वन बाई टू, रूट की वैल्यू वन बाई टू होती है तो वन बाई टू, फिर उसका पूरे का होल स्क्वायर कर दिए। अब देखिए टू टू से कैंसिल हो गया, अब यहाँ पे क्या बचा, वन बचा, तो क्या हो गया माइनस थ्री का पावर वन, तो वैल्यू क्या आ गई, माइनस थ्री आ गई। मतलब जो है हमने।